नमस्कार, समाचार नहीं सूचना, आपके समक्ष छोटे से वेडियो में किवर एक डिपार्टमेंट की सूचना हैं और सूचना के नाम पर आपके समक्ष ठेंगा इनवर्स्टी ने दिखा दिया है क्योंकि यह सूचना, पिएजडी के होने वारे इंट्रवू को लेकर है और उनवर्स्टी का नाम महत्मा गांधी सेंट्रल उनवर्स्टी मोतिहरी बिहार है आपको लगा होगा महत्मा गांधी जी का नाम सुनते ही कि काशिव विद्यापीट की बात हो क्योंकि आप लोग बड़ी वेसर भी सेंत्यार कर रहे हैं लेकिन आप लोगों से भी लगबग 6-8 महीना पहले इस विश्विदारे के बच्चे बेट कर रहे हैं इंट्रवू का क्योंकि लगबग सवा साल होने वाले हैं इस उन्वेस्टी में अप्लिकेशन फॉर्म भरे हुए बच्चों को और अभी तक एड्मिशन कंप्लीट नहीं हुआ है जानते हैं ना कुछ भी रीजन हो सकता है कि वल एक डिपार्टमेंट की खवार आई है सेंटर उन्वेस्ट से आप लोगों का इंटर्वू रखा गया है कि यदि आप भी इस उन्वेस्टी में अप्लाई करें हैं और इस डिपार्टमेंट से आपका संबंध है और एक चीज और नोटिफिकेशन का लिंक और पीडियेफ फाइल का लिंक आपको नहीं मिलेगा इस बार डिस्क्रिप् पीटी भी बना कर लेकर जाना है च्छे स्लाइड का आchnya कर जी का एक स्लाइड में विषय का इंट्रोडक्शन और आपका इंट्रोडक्शन होगा और पास्लाइड में आप अपने टॉपिक को डिस्क्राइब करेंगे जैसे करते हैं पीटीम में कमेंट करके कोई बच्चा ना पुछे कि परपोजल और PPT कैसे बनता है कई वार वीडियो में बताया है और बनारा सिंदू यूनिवेस्टी हो या बीबी यूनिवेस्टी हो इन दोनों यूनिवेस्टी के इंट्रिवू को लेगा जब बाच्चीत आपसे की गई थी तरब डिटेल में आपको बताया थ था कि PPT और प्रस्तावनान की शोध कैसे तयार करते हैं उन वीडियो को देख लीजेगा उसका लिंक देदूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक और चीच अपने सभी डॉक्मेंट साथ लेकर जाईएगा जो भी आपने अप्लाई करते वक्त में फॉर्म के साथ में अटे इस ये एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज में है और आपने पाटिस्पेट किया है और आपने ये जानकर दिया है तो ये सारे डॉक्मेंट भी आपको साथ लेकर जाने हैं इंट्रिवू के टाइम पे क्योंकि इसके अलग से बेटेज मिलते हैं आप सभी जानते हैं ये आप नेट हैं, जैराफ हैं, गेट हैं, सेट हैं जो भी आपने एक्जाम पास किया है नेश्टन सर्की स्कॉलर्शिप या परिश्यवाले उसके भी परमानपत्र साथ लेकर जाईएगा ये आप उसके डिग्री में आपने हैं और एक चीज और फुल टाइम माध्यम की पिएच्डी है ये, डिपार्टमन का नाम है एजुकेशन, पिएच्डी इजुकेशन डिपार्टमेंट में महात्मा गांधी, केंद्रे विश्वेदाले, मोतिहारी बिहार ने आप लोगों को इंटर्वू के लिए ये सब चीजे मांगी हैं इंटर्वू के तिन 6 इससे पहले आपको ये सभी डॉकुमेंट से डिपार्टमेंट को इमेल के माध्यम से भेजने हैं, कब तक भेजने हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा, इसी वीडियो में बने रही है, क्योंको नोटिफिकेशन में अगर एक में चीज भी चूट जाए ना, उसी को लेकर आप सवाल करते हैं, इसी लिए हमें नोटिफिकेशन देख लें, चार पेज का नोटिफिकेशन है, कोई गलती से कोई गलती ना होता है, सत्तर नमबर का इंट्रेंस था, तीस नमबर का इंट्रवू है, अब आपका, ठीक है, और जो बच्चे, SC, ST, OBC, OBC, OBC में नॉन क्र के डिगरी में आते हैं, उनको 50% या उसे ज़्यादा पे इंट्रेवू के लिए बुलाया गया है, इस बाद का क्याल रखेंगे, एक और बात इसमें जो कही गई है, जो डॉकमेंट आपको साथ लेकर जाने है, वोटो कापिर और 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 ऑजिनल भी, उसकी पूरी एक कांस्लिंग होगी हैंंकि इंट्रेवू के दिन में, यह सभी डॉकमेंट आपके पास मौजूत होने जरूरी है, और यदि कोई important डॉकमेंट आपके पास नहीं होता है, तो आपको अंडर्टेगिंग भी सम्मिट करना होगा, ठीक है, और अंडर्टेगिंग सम्मिट करना आ इमेर के बाते हम से भीजने हैं, डेट है 3 जुलाई 2022, इस वीडियो को देखने के बाद आपको लग रहा होगा ये देखते देखते कि बहुत सी फालतू बाते मैं करता हूँ वीडियो में और कुछ बखवास भी कर लेता हूँ, इसी बखवास को सुनने के लिए हजारों इस इमेल आड़ी को डिस्क्रेप्शन वाक्स में डाल देखते हैं, यानि के स्कूल ऑफ एजुकेशन एडमिशन दोहजार एक्किस एड़ीरेट जीमेल डाट कॉम, इस इमेल आड़ी पर आपको अपने सभी डॉकुमेंट को इमेल के माध्यम से बेजना है, तीन जुनाई दोहजार बाइस तक और कौन से पटे डॉकुमेंट इसको फिक्स सुन लीजे, आपका पावरफॉन पर्जेंटेशन, आपका रिसर्च परपोजल और सभी अकैडमिक डॉकुमेंट्स ठीक है, और जब आप इंटर्वू देने के लिए जाएंगे, पीपीटी बनाके लेके नहीं है, लेकिन विश्विदारे में कुछ जादा अभी भी है, ठीक है, ये नियम कानून थे, और फुल टाइम आदियम की पीएचडी है, इस बात का ध्यान रखेगा, और एड्मिशन की फीस यह आपका इंटर्वू का रिजल्ट आएगा फनली, तब आपको सम्मिट करन होगा, और वेन्यू है, डिपार्टमेंट अफ एड्यूकेशन, एड्यूकेशन, स्टडीज, स्कूल अफ एड्यूकेशन, मात्मा, बुद्धा, परिसर, मात्मा, गांधी, सेंटर, यूनिवस्ट्री, बैंकेट, मुतिहारी, इस्ट, चंपारण, बिहार, चौरासी, अप्रिकेशन फॉर्म, जो आपने भरा था, उसका प्रेंट आउट निकाल लेज़ेगा, और जिनल लगेगा, पांच पासपोर्ट साइस फोटो आपकी, कलर में, टैंथ, ट्वेल्थ के साथ होने चाहिए, सेल पट्रेस होने चाहिए, यदि आपने बी ए, बीए, बीए, जो भी आपने डिगरी की है, उन सभी के सर्टिफिकेट और मार्क शीट, यदि आपने एमफिल किया है, तो उसका परमान पत्र, यदि आपने क्या लिखा है, क्या लिखा है, हाँ, अधार कार्ट की फोटो कापी रखनी है, और आपने कोई ECA, एक्स्टा क्रोफिनम अक्रि पालीजेगा, आपका क्रेक्टर सर्टिफिकेट जो आपने लाश डिगरी और लाश इक्जामिनेशन इस इनिविश्टी से दिया है, उसको लेकर ट्रांसफर और माइडरिशन सर्टिफिकेट और चाहिए होंगे, यदि इंट्रिवु के टाइम पे नहीं होते हैं, तो कोई अरिजनल इस बात का ध्यान रखेगा, और साथ हिजार ट्रांसफर सर्टिफिकेट, माइडरिशन सर्टिफिकेट भी आपको ओर्जिनल ही लगाना होगा, यदि आप सर्टिफिकेट लगेगा फोटोकापी के साथ में, और अनोसी भी लगानी है, उन बच्चों को जो कहिना प्रवा सकते हैं और कोई और डॉकुमेंट जरूरी होगा तो आप विश्विदाल से पूछ लीजेगा जो जानकारी मेरे पास मिली थी आपको दी गई प्रचेंटेशन की जानकारी और सनोपसिस की जानकारी इंट्रवू की डेट की जानकारी जिन बच्चों को इंट्रवू के बुलाया गया है उसकी लेश्ट वेबसाइट पर मौजूद है जाईए कर देख लीजेगा वीडियो बनाने वाला था लगभग 5 मिनट का 4 मिनट का आप से बखवास को इग्णोड करके 4 मिनट का वीडियो देख लीजेगा और मन में दिल में दिमाग में किट्नी में लीवर में तकलिफ तो नहीं होगी आपके सवाल यदी हो इन जगाओं पर तो सवाल पूछ लीजेगा अगले वीडियो बात करेंगे किसी और इन्वस्ट है जैहिंद उना सभी को सलाम